नमस्कार, मेरा नाम है शेफ Harpal और मैं बनाने सिखा रहा हूँ आपको Palak Paneer Pakore. सुन के मुंह में पानी आता है, लेकिन उसके पहले क्या करने हैं नोट कर लेते हैं इंग्रेडिएंट्स। तो सबसे पहले यहाँ पे मेरे पास है बेसन, दो कप बेसन, लगभग 20 PALAK के पत्ते लिए मैंने, 150 ग्राम PANEER, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक बड़ा चम्मच हरी मिर्च का पेस्ट, नमक स्वाद अनुसार, आधा छोटा चम्मच आमचूर पाउडर, चुटकी भर खाने का सोडा, आधा छोटा चम्मच अजवाइन, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और चुटकी भर हींग। सबसे पहले क्या करते हैं, ये जो मेरे पास बेसन है उसका एक घोल तैयार कर लेते हैं। तो घोल के लिए मुझे चाहिए ये सब चीज़ें जो मैं पास में रख लेता हूँ। ये घोल के लिए चीज़ें। सबसे पहले अजवाइन डाल लेते हैं बेसन में। भाई बेसन जब भी इस्तेमाल करें कोशिश करें कि अजवाइन डालें उसमें, और उसके साथ साथ हल्दी, नमक स्वाद अनुसार, चुटकी भर खाने का सोडा, हींग। अच्छा, ये जो यूनिक है भाई, मैं इसमें हींग ज़रूर डालता हूँ जब भी मैं ऐसे Palak Paneer Pakore बनाता हूँ। क्या करेंगे अब, थोड़ा सा पानी डाल के घोल बना लेंगे। पानी डालते वक्त ध्यान रखें और पानी थोड़ा-थोड़ा डालें और उसके बाद मिक्स करते रहें अच्छी तरह से। ये देखिए, और मिक्स बिल्कुल बढ़िया तरीके से करना है ताकि जो गुठलियां हैं बेसन की वो बिल्कुल निकल जाए। अभी देखिए ये बहुत गाढ़ा है, पानी थोड़ा सा और, दोबारा पानी डालने के बाद अच्छी तरह से मिक्स कर लें ताकि बिल्कुल गुठलियां ना हो। और फाइनली ये जो मिर्ची का पेस्ट है वो भी इस बैटर में डाल लें और अच्छी तरह से मिक्स करके, ये देखिए बढ़िया तरीके से मिक्स कर लिया आपने। ये बैटर की कंसिस्टेंसी देखिए बिल्कुल इस तरह से होनी चाहिए गाढ़ी। अब से क्या करना है, यहाँ पे रख लेता हूँ मैं। अब PANEER को लेके इस तरह के स्लाइसेस जो हैं आपने काटने हैं। ये देखिए इस तरह के स्लाइसेस, ये, ये आपने काट लिए स्लाइसेस। ये जो स्लाइसेस काटे आपने उनके साथ ये इस तरह के बेटन्स काट लें। और ये बेटन्स काटने के बाद क्या करेंगे आप, ये एक प्लेट ले लेता हूँ मैं। ये प्लेट में ये PANEER रख लिया आपने। ये देखिए इस तरह के लंबे लंबे बेटन्स आपने काटने हैं PANEER के। अब इस PANEER पे भाई ये लाल मिर्च पाउडर डाल लें और साथ ही साथ आमचूर पाउडर वो भी डाल लें इसमें।
और थोड़ा सा नमक। सभी चीज़ें डालने के बाद थोड़ा सा हिला लें इस तरह से, ताकि जो masala है, सूखा masala, वो सब तरफ से लग जाए। अब ये PANEER को रख लिया यहाँ पे। अब मेरे पास है ये बढ़िया पत्ते PALAK के, देखिए ये PALAK के पत्ते हैं, बहुत ही बढ़िया। अब ये जो पत्ते हैं, इन पत्तों को लेके मैं ये जो पीछे का स्टेम है इसे थोड़ा सा इस तरह से चपटा कर लूँगा ताकि फोल्ड करने में आसानी हो। ये पत्ते रख लिए। यदि बड़े पत्ते ना हो तो दो तीन पत्ते एक साथ रख लें और पत्ते जब रखें एक साथ तो इनको थोड़ा सा बेसन लगाएँ और जोड़ लें। ये बेसन जो है जोड़ने का काम करते हैं। ये देखिए, ये बढ़िया। और ये PANEER लिया आपने और ये PALAK के साथ इस तरह से फोल्ड कर लिया। और लास्ट में क्या करना है आपने, ये बेसन लगाना है यहाँ पे। अच्छी तरह से बेसन लगा लें। ये जो घोल बनाया था उसका बेसन का घोल और ये ये देखिए, ये बिल्कुल तैयार PAKORE के लिए। इसी तरह से बाकी पत्तों के भी ये PAKORE बना लेते हैं। अब ये जो फोल्ड किए हुए जो पत्ते हैं PANEER के साथ, क्या करना है, बहुत ध्यान से एक बार फिर से इस तरह से हाथ घुमा लें और ये बेसन के घोल में अच्छी तरह से घुमाएँ। बिल्कुल ध्यान रखें कि जो पत्ते हैं वो खुलने नहीं चाहिए। और ये देखिए, एक एक करके डालें, बिल्कुल ध्यान से डालें ताकि पत्ते जो हैं बहुत ज़्यादा खुले नहीं। इसको रोल करते रहें और फिर डालें और इसे घुमाते भी रहें ताकि यूनिफॉर्मली पक जाए PAKORE. आप ये जो सरफेस देख रहे हैं स्पेशली ये ये इसलिए इतनी स्मूथ है कि आपने जो सोडा डाला है चुटकी भर, वो सोडा कमाल करता है। तो इस तरह का स्मूथनेस तभी आएगा जब आप सोडा डालेंगे। कि PAKORE देखिए बिल्कुल तैयार हैं। अब इन्हें निकाल के एक टिश्यू पेपर पे इस पे मैं थोड़ा सा चाट masala छिड़क दूंगा। कोई भी chutney हो उसके साथ सर्व करिएगा, लेकिन बनाइएगा ऐसे ही जैसे मैंने बनाए। बहुत स्वादिष्ट है और मज़ा आएगा।